अर्थशास्त्र विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वितरण, विनिमय तथा उपभोग का अध्ययन किया जाता है। अर्थशास्त्र संस्कृत शब्दों अर्थ अर्थात धन और शास्त्र से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है धन का अध्ययन। अर्थशास्त्र में मनुष्यों के अर्थ संबंधी कार्यों का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि परिभाषा के बिना किसी भी विषय में निश्चितता नहीं आती है और इसका परिणाम व्यक्ति का विषय से हटकर भटक जाना होता है। इसीलिए किसी भी विषय के लिए परिभाषाओं का होना अत्यंत आवश्यक है। इसी परिप्रेक्ष्य में आज हम लोग चर्चा करेंगे अर्थशास्त्र की विभिन्न परिभाषाओं के बारे में। मैं हूं Dr. Navin Kumar Sinha. आइए वीडियो को शुरू करते हैं परंपरावादी अर्थशास्त्रियों द्वारा दी गई अर्थशास्त्र की परिभाषाओं से। परंपरावादी अर्थशास्त्रियों का मानना था कि अर्थशास्त्र धन की व्याख्या करने वाला विज्ञान है और यह धन की प्रकृति पर प्रकाश डालकर उसके कारणों की व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों पहलुओं से विवेचना करता है। इस मत के प्रवर्तक एडम स्मिथ थे। उनका मानना था कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। 1976 में प्रकाशित an inquiry into the nature and causes of wealth of nation नामक पुस्तक के नामकरण द्वारा ही उन्होंने अर्थशास्त्र के स्वरूप तथा क्षेत्र को स्पष्ट करने का प्रयास किया है। इंग्लैंड के बाहर फ्रांस और अमेरिका में अर्थशास्त्रियों ने एडम स्मिथ के प्रभाव के कारण अर्थशास्त्र को धन के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है। परंपरावादी अर्थशास्त्रियों में एक अर्थशास्त्री सीनियर के अनुसार राजनीतिक अर्थशास्त्र के द्वारा किए जाने वाले विश्लेषण का विषय धन है, न कि सुख। इसी दृष्टिकोण की पुष्टि जॉन स्टुअर्ट मिल ने अपने ग्रंथ प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी में की थी। मार्शल से पहले मिल का यह ग्रंथ अर्थशास्त्रियों की गीता थी। मिल ने इसमें लिखा कि अर्थशास्त्र मानव से संबद्ध धन का विज्ञान है। अमरीकी अर्थशास्त्री फ्रांसिस वाकर ने एडम स्मिथ की पुस्तक वेल्थ ऑफ नेशंस के प्रकाशन के लगभग 100 साल बाद अठारह सौ तिरासी में अपने ग्रंथ पॉलिटिकल इकोनॉमी में अर्थशास्त्र को परिभाषित करते हुए लिखा है कि अर्थशास्त्र ज्ञान की वह शाखा है जो धन से संबंधित है। इन परिभाषाओं से स्पष्ट है कि परंपरावादी अर्थशास्त्रियों ने धन शब्द का प्रयोग अत्यधिक संकुचित अर्थ में किया। ये केवल उन्हीं भौतिक वस्तुओं को धन मानते थे जो उपयोगी होने के साथ-साथ मात्रा में सीमित हैं। इसके अतिरिक्त इन्होंने मानव के उद्देश्यों की पूर्ति के साधन के रूप में धन की विवेचना नहीं की। इन्होंने मानव के कार्यकलापों से धन को अलग कर उसका अध्ययन किया। इससे इस विषय के बारे में अनेक भ्रांतियां उत्पन्न हो गई थी और इस विषय को गंभीर आलोचनाओं के अवसर प्रदान किए। जिन आधारों पर परंपरावादी अर्थशास्त्रियों द्वारा दी गई परिभाषाओं की आलोचनाएं की गई, उनमें पहला है कि परंपरावादी अर्थशास्त्रियों ने धन की तुलना में मानव का स्थान गौण स्वीकार किया।
धन वास्तव में मानव के कल्याण का एक साधन है, इसे मानव जीवन का उद्देश्य नहीं माना जा सकता है। मानवीय क्रियाओं को गौण मानकर धन के अध्ययन पर ध्यान करना परंपरावादी अर्थशास्त्रियों की एक भूल थी, जिससे धन की महत्ता को अनावश्यक रूप से बढ़ा दिया गया। आलोचना का दूसरा बिंदु है धन को संकुचित अर्थ में स्वीकार करना। परंपरावादी अर्थशास्त्रियों ने केवल स्थूल वस्तुओं जैसे कपड़ा, अनाज, मकान आदि को धन माना। प्रोफेसर, वकील तथा अभिनेता आदि की सेवाएँ धन की परिभाषा के बाहर थीं। इससे भ्रम उत्पन्न हो गया और उपरोक्त श्रेणी के लोगों की सेवाओं का अध्ययन अर्थशास्त्र के क्षेत्र के बाहर स्वीकार किया गया। परंपरावादी अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं की आलोचना इस आधार पर की जाती है कि उन्होंने आर्थिक मनुष्य की कल्पना की। एडम स्मिथ द्वारा आर्थिक मनुष्य की कल्पना ने अर्थशास्त्र को कटु आलोचना का विषय बनाया। वस्तुतः अर्थशास्त्र हाड़ मांस के वास्तविक व्यक्ति की क्रियाओं का अध्ययन करने वाला विषय है, अतः इस दृष्टि से भी प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का दृष्टिकोण सही नहीं है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि धन की तुलना में मानव का स्थान गौण स्वीकार करना, धन को संकुचित अर्थ में स्वीकार करना और आर्थिक मनुष्य की कल्पना करना, इनके कारण परंपरावादी अर्थशास्त्रियों की आलोचनाएँ की गईं। अब हम लोग चर्चा करेंगे भौतिक कल्याण का विज्ञान मानने वाली अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं पर। अर्थशास्त्र की परंपरागत परिभाषाएँ, जिसमें आर्थिक विश्लेषण का विषय धन था, अनेक दार्शनिकों जैसे रस्किन आदि ने उसकी आलोचना की। इन आलोचनाओं से बचने के उद्देश्य से अर्थशास्त्रियों ने यह कहना शुरू कर दिया कि अर्थशास्त्र की विवेचना में मानव का स्थान अधिक महत्वपूर्ण है। जे एस मिल, जो कि एक परंपरावादी अर्थशास्त्री थे, उन्होंने भी इस बात पर जोर दिया कि आर्थिक विश्लेषण का विषय धन न होकर मानव है। इसी दृष्टिकोण को लेकर मार्शल, कैनन, पीगू, बेवरिज आदि ने अर्थशास्त्र को परिभाषित किया। मार्शल ने अपने प्रकाशन प्रिंसिपल्स ऑफ Economics में लिखा कि अर्थशास्त्र जीवन के साधारण व्यवसाय में मनुष्य मात्र का अध्ययन है। वह व्यक्तिगत तथा सामाजिक कार्य के उस अंश की परीक्षा करता है जो कल्याण के भौतिक साधनों की प्राप्ति तथा उपयोग से घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं। प्रारंभिक परिभाषाओं की आलोचनाओं का कारण यह था कि उसमें अर्थशास्त्र की विवेचना में धन को मानव की तुलना में महत्वपूर्ण माना गया था, जबकि देखा जाए तो धन मानव की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के निमित्त साधन मात्र है। वास्तविक ध्येय तो समस्त मानव समुदाय का कल्याण करना है। मार्शल ने मानव को अर्थशास्त्र की विषय सामग्री में प्रमुख स्थान पर प्रतिष्ठित किया। फलतः धन का स्थान अपने आप गौण हो गया। आइए एक निगाह डालते हैं मार्शल की परिभाषाओं के पहलुओं के बारे में।
मार्शल की परिभाषा के जो पहलू थे उसमें पहला है, अर्थशास्त्र के विश्लेषण का विषय मानव है। यह मानव एडम स्मिथ के कल्पना जनित आर्थिक मनुष्य से भिन्न था। इस हाड़ मांस के बने वास्तविक सामान्य और सामाजिक व्यक्ति के कार्यकलाप अर्थशास्त्र में सम्मिलित किए जा सकते हैं। दूसरा पहलू है, अर्थशास्त्र में मनुष्य के साधारण व्यवसाय संबंधी कार्यों का अध्ययन आता है। यहाँ मार्शल स्पष्ट नहीं थे कि साधारण और असाधारण व्यापार संबंधी कार्यों में क्या भेद है। तीसरा पहलू है, अर्थशास्त्र मानव के व्यक्तिगत और सामाजिक कार्यों से संबद्ध है। पूर्वकालिक परिभाषाएँ धन से संबंधित थी। चौथा पहलू है, अर्थशास्त्र में मानव के केवल उन्हीं कार्यों की परीक्षा की जाती है जो कल्याण के भौतिक साधनों से घनिष्ठ रूप से संबद्ध हैं। गायक, नर्तकी, प्रोफेसर, वकील द्वारा किए जाने वाला कार्य कोई निर्माण नहीं करता है, इसलिए इनके कार्यों का संबंध किसी प्रकार से भौतिकता से नहीं है, इसलिए इन वस्तुओं के कार्य अर्थशास्त्र विषय के अंतर्गत नहीं आते हैं। अब हम लोग चर्चा करेंगे कैनन तथा पीगू की परिभाषाओं के बारे में। कैनन के अनुसार अर्थशास्त्र का लक्ष्य उन साधारण कारणों की विवेचना करना है जिन पर मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर होता है। कैनन अर्थशास्त्र को मानव की आर्थिक क्रियाओं का शास्त्र नहीं कहते हैं। वे सभी कार्य जो मानव के भौतिक कल्याण को निर्धारित करते हैं अर्थशास्त्र के अध्ययन के विषय हैं। इस परिभाषा का प्रधान दोष ये है कि इस परिभाषा में यह स्पष्ट नहीं होता है कि भौतिक कल्याण और अभौतिक कल्याण में क्या अंतर है। एसी पीगू के अनुसार अर्थशास्त्र आर्थिक कल्याण का अध्ययन है। आर्थिक कल्याण से तात्पर्य सामाजिक कल्याण के उस भाग से है जिसे मुद्रा के मापदंड से संबद्ध किया जा सकता है। उनका मानना था कि हमारी खोज का क्षेत्र सामाजिक भाग के उस भाग तक सीमित है जिसे मुद्रा के मापदंड से संबंधित किया जा सकता है। जहाँ मार्शल के मतानुसार अर्थशास्त्र में मानव कल्याण के भौतिक साधनों की प्राप्ति और उनके उपयोग का अध्ययन है, वहीं पीगू के अनुसार इसमें आर्थिक कल्याण का अध्ययन आता है। स्पष्ट है कि भौतिक साधन शब्द भौतिक कल्याण की तुलना में अधिक सार्थक शब्द है। कैनन और पीगू की परिभाषाएँ की आलोचनाएँ की गईं। 1932 में लंदन स्कूल ऑफ Economics के अर्थशास्त्री रॉबिन्स ने अपनी पुस्तक the nature and significance of economic science में इस वर्ग की परिभाषाओं में पाए जाने वाले दोषों के आधार पर निम्नानुसार खंडन किया है। अर्थशास्त्र का भौतिकता से संबंध जोड़ना अनुचित है, क्योंकि इसमें भौतिक और अभौतिक दोनों प्रकार के तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। खेत में काम करने वाला किसान और कारखाने में काम करने वाला श्रमिक की मजदूरी भौतिक कल्याण उत्पन्न करने वाले श्रम का पुरस्कार होती है, परंतु वकील और प्रोफेसर के श्रम द्वारा अभौतिक कल्याण उत्पन्न होता है और अर्थशास्त्र में इनका पुरस्कार भी मजदूरी होता है। हम अपनी आय का कुछ भाग भोजन, वस्त्र और मकान पर व्यय करते हैं और अन्य भाग सिनेमा और शिक्षा पर खर्च करते हैं। पहले प्रकार के व्यय को कल्याण के भौतिक साधनों पर व्यय कहा जाता है, जबकि द्वितीय श्रेणी का व्यय कल्याण के अभौतिक साधनों पर व्यय कहा जाता है और अर्थशास्त्र में दोनों का अध्ययन किया जाता है।
आलोचना का दूसरा बिंदु है कि अर्थशास्त्र का कल्याण के साथ संबंध जोड़ना ठीक नहीं है। अर्थशास्त्र का कल्याण के साथ संबंध स्थापित करना असंगत है, क्योंकि इसके अध्ययन का विषय ऐसी बातों तक फैला है जिसका मानव कल्याण से कोई संबंध नहीं है, जैसे मदिरा, भांग, चरस, गांजा आदि नशीली वस्तुओं का उपभोग, क्रय विक्रय, उत्पादन किसी भी प्रकार से भौतिक कल्याण में वृद्धि नहीं करता है और इनके प्रयोग से मानव कल्याण में कमी होती है। तो क्या इन वस्तुओं का उत्पादन, क्रय विक्रय अथवा उपभोग अर्थशास्त्र का विषय नहीं होगा? सत्य यह है कि मदिरा का मूल्य निर्धारण उसी सिद्धांत के अनुसार होता है जिसके द्वारा अन्य वस्तुओं का। अतः स्पष्ट है कि कल्याण पर आधारित अर्थशास्त्र की परिभाषा बहुत अधिक संतोषजनक नहीं है। आलोचना का तीसरा बिंदु है मार्शल, केनन और पीगू आदि की परिभाषाएं श्रेणी विभाजक हैं। प्रोफेसर कैनन ने आर्थिक और अनार्थिक क्रियाओं का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिखा है कि इनसे क्रमशः भौतिक और अभौतिक कल्याण की वृद्धि होती है। रॉबिन्स का विचार है कि क्रियाओं का आर्थिक और अनार्थिक के मध्य वर्गीकरण अवैज्ञानिक है। इसका कारण है कि एक ही क्रिया कभी आर्थिक होती है और कुछ अन्य स्थितियों में वही क्रिया अनार्थिक हो सकती है। जैसे एक अध्यापक जब विद्यालय में वेतन के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाता है तो अध्यापन कार्य आर्थिक क्रिया होती है, और यदि वही व्यक्ति अपने घर पर अपने बच्चों को पढ़ाता है तो उसका अध्यापन कार्य अनार्थिक क्रिया हो जाती है। नंबर चार, भौतिक कल्याण पर आधारित अर्थशास्त्र की परिभाषा नीति के भ्रम में फंसी हुई है। अर्थशास्त्र नीति से मुक्त तटस्थ विज्ञान है। यदि इस शास्त्र का संबंध कल्याण से रखा जाता है तो इस विषय से आशा की जाएगी कि यह निर्णय करके बताए कि किन कारणों से मानवीय कल्याण में वृद्धि हो सकती है। अतः रॉबिन्स भौतिक कल्याण को अर्थशास्त्र के विषय के आधार पर स्वीकार करने को तैयार नहीं है। नंबर पाँच, अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान न होकर विशुद्ध मानवीय विज्ञान है। मार्शल, कैनन और पीगू आदि की परिभाषाओं से ज्ञात होता है कि अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान है और इसमें केवल सामाजिक व्यक्तियों की ही आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, जबकि रॉबिन्स इसे अस्वीकार करते हैं। उनका मानना था कि सामाजिक और गैर सामाजिक सभी व्यक्तियों की एक ही समस्या है कि उन्हें अपने सीमित साधनों द्वारा अनेक आवश्यकताओं के मध्य कुछ को चुनकर उन्हें संतुष्ट करना पड़ता है। वास्तव में यही आर्थिक समस्या है। जब यह समस्या गैर सामाजिक व्यक्ति के सामने ठीक उसी प्रकार रहती है जैसे सामाजिक व्यक्ति के समक्ष, तो अर्थशास्त्र सभी मनुष्यों से संबंधित हो जाता है और इसलिए इसे सामाजिक विज्ञान कहना ठीक नहीं होगा। आइए अब देखते हैं रॉबिन्स की परिभाषा के बारे में। वर्ष 1932 में रॉबिन्स की पुस्तक the nature and significance of economic science प्रकाशित हुई। इसमें रॉबिन्स ने कैनन, मार्शल आदि विद्वानों द्वारा प्रतिपादित परिभाषाओं के मूल आधार का खंडन किया है। वर्तमान समय में रॉबिन्स की परिभाषा ही सबसे अधिक मान्यता प्राप्त और सटीक परिभाषा कही जाती है। रॉबिन्स ने अपनी परिभाषा के स्पष्टीकरण के लिए एकांतवासी व्यक्ति का उदाहरण दिया कि किसी एकांतवासी मनुष्य की चार समस्याओं पर विचार करना होगा। पहला, यह एकांतवासी मनुष्य वास्तविक आय और आराम दोनों चाहता है। नंबर दो, वह आय और आराम दोनों आवश्यकताएं पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं कर सकता है क्योंकि उसके पास समय का अभाव होता है।
किंतु वह अपने समय का विभिन्न प्रकार से प्रयोग कर सकता है। यदि वह वास्तविक आय अधिक चाहता है तो वह अधिक समय उत्पादन पर व्यय करेगा, अन्यथा आराम के लिए अधिक समय निकालेगा। उसकी आवश्यकता की तीव्रता वास्तविक आय से प्राप्त होने वाली वस्तुओं तथा आराम के लिए भिन्न भिन्न होगी। अतः उसके सम्मुख सदैव निर्णय की समस्या होगी कि अपने साधनों और आवश्यकताओं के मध्य संबंध स्थापित करें। इस प्रकार रॉबिन्स तर्क करते हैं कि विभिन्न महत्व वाले लक्ष्यों की पूर्ति करने के लिए साधनों की दुर्लभता मानव आचरण की एक सर्वव्यापी समस्या है। रॉबिन्स के अनुसार यह आर्थिक समस्या है और अर्थशास्त्र के अध्ययन का विषय है। रॉबिन्स की परिभाषा के जो आधार हैं उसमें पहला है मानव के उद्देश्यों की अनेकता। मानव के उद्देश्य अनेक होते हैं। यदि मानव के पास सभी उद्देश्यों को पूर्ण करने के लिए साधन और समय पर्याप्त है तो अर्थशास्त्री के मतलब की कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं होगी। आर्थिक पहलू का जन्म तो उस समय होता है जब उद्देश्यों की तुलना में साधन कम पड़ते हैं। रॉबिन्स की परिभाषा का दूसरा आधार है साधन सीमित होना। मनुष्य के बहुत उद्देश्य होते हैं, परंतु साधनों के अभाव में वह इन्हें पूरा नहीं कर पाता है। आर्थिक समस्या होने के लिए साधनों का सीमित होना बहुत आवश्यक है। यदि व्यक्ति की जितनी आवश्यकताएँ हैं उतने ही उसके पास उन्हें संतुष्ट करने के लिए साधन हो तो अध्ययन की कोई आर्थिक समस्या नहीं होगी। रॉबिन्स की परिभाषा का तीसरा आधार है साधनों के विभिन्न प्रयोग। आर्थिक समस्या उत्पन्न होने के लिए साधन थोड़े होने के साथ साथ उनके विभिन्न प्रयोग होने आवश्यक हैं। साधन सीमित होने और उनके विविध प्रयोग होने से व्यक्ति को निर्णय करना होता है कि कौन सा साधन किस आवश्यकता पर व्यय किया जाए। यदि साधनों के वैकल्पिक प्रयोग न होकर केवल एक ही उपयोग संभव होता तो ऐसी दशा में कोई आर्थिक समस्या नहीं होती, क्योंकि चुनाव करने के पहलू के अभाव में आर्थिक समस्या हो ही नहीं सकती है। नंबर चार, आवश्यकता की तीव्रता में भिन्नता। मानव के सभी उद्देश्य समान रूप से महत्वपूर्ण नहीं होते हैं। जहां कुछ उद्देश्यों को पूर्ण करना आवश्यक होता है, वहीं कुछ अन्य लक्ष्यों की पूर्ति कुछ काल के लिए स्थगित की जा सकती है और कुछ को अपूर्ण भी छोड़ा जा सकता है। आवश्यकताओं का लक्षण है कि वे तीव्रता में भिन्न होती हैं। अतएव असमान महत्व वाले अनेक उद्देश्यों तथा विभिन्न उपयोग वाले सीमित साधनों की उपस्थिति संयुक्त रूप से मानव का जो भी आचरण निर्धारित करती है, वही रॉबिन्स के अर्थशास्त्र का विषय है। इस आधार पर रॉबिन्स ने अर्थशास्त्र को परिभाषित करते हुए लिखा है कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो लक्ष्यों तथा वैकल्पिक प्रयोग वाले स्वल्प साधनों के संबंध में बनने वाले मानवीय आचरण का अध्ययन करता है। इस परिभाषा के आधार पर रॉबिन्स का मानना था कि भौतिक कल्याण को आधार मानकर दी गई सभी परिभाषाओं के दोषों को यह दूर कर देती है। उनका मानना था कि यद्यपि रसोइये भौतिक कल्याण का उत्पादन करते हैं और आपेरा नर्तक अभौतिक कल्याण का उत्पादक होता है, तथापि दोनों की सेवाएं सापेक्ष अर्थ में स्वल्प होती हैं और उनके विभिन्न उपयोग संभव हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में दोनों की सेवाएं इस परिभाषा की परिधि में आ जाती हैं।
अब हम लोग चर्चा करेंगे रॉबिन्स की परिभाषा की विशेषताओं के बारे में। नंबर एक, भौतिक और अभौतिक दोनों पक्षों का अध्ययन। रॉबिन्स ने भौतिक और अभौतिक पहलुओं का अंतर समाप्त करके दोनों प्रकार की क्रियाओं को समान महत्व प्रदान किया। रसोइये और आपेरा नर्तक दोनों की सेवाएं सापेक्ष अर्थ में सीमित होती हैं, जिसके कारण दोनों की सेवाएं अर्थशास्त्र की परिभाषा में सम्मिलित की जानी चाहिए। नंबर दो, उद्देश्यों के प्रति तटस्थता। रॉबिन्स ये स्वीकार नहीं करते हैं कि आर्थिक समस्याओं का अध्ययन नैतिकता पर आधारित किया जा सकता है। वे अर्थशास्त्र को केवल एक वास्तविक विज्ञान के रूप में स्वीकार करते हैं। नंबर तीन, निर्णय विधायक पहलू। रॉबिन्स ने अर्थशास्त्र को विशेष रूप से चुनाव करने का विज्ञान माना है, क्योंकि मानव जाति की मौलिक समस्या अपने असीमित लक्ष्यों तथा सीमित एवं वैकल्पिक साधनों के मध्य समायोजन स्थापित करने की है। इस दृष्टि से निर्णय विधायक पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण बन जाता है। नंबर चार, मानवीय विज्ञान। अर्थशास्त्र एक मानवीय विज्ञान है, न कि एक सामाजिक विज्ञान जैसा कि मार्शल का विचार था। इसके अंतर्गत प्रत्येक मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, चाहे वह समाज का सदस्य हो अथवा नहीं। विस्तृत क्षेत्र। अर्थशास्त्र का क्षेत्र बहुत विस्तृत माना गया है। इसमें सभी मनुष्यों की उन समस्याओं का अध्ययन किया जाता है जिसमें चुनाव करने का पहलू अनिवार्य रूप से विद्यमान होता है। नंबर छः, विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण। रॉबिन्स ने मार्शल की वर्गीकरण रीति के स्थान पर विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण अपनाया है, इसलिए उनकी विचारधारा अधिक वैज्ञानिक और मान्य है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से रॉबिन्स की परिभाषा अन्य परिभाषाओं से श्रेष्ठ है, फिर भी इसकी अनेक आलोचनाएं की गईं। नंबर एक, अर्थशास्त्र उद्देश्यों के बीच पूर्ण रूप से तटस्थ नहीं है। रॉबिन्स के अनुसार अर्थशास्त्री का कार्य केवल खोज करना और व्याख्या करना है, समर्थन अथवा निंदा करना नहीं। उचित अनुचित की यदि अर्थशास्त्र में व्याख्या की जाएगी तो हम अर्थशास्त्र की सीमा लांघ कर नीतिशास्त्र के क्षेत्र में पहुंच जाते हैं। इसके विरोध में मार्शल तथा पीगू के समर्थक इसे वास्तविकता के साथ साथ आदर्श विज्ञान और कला मानते हैं। नंबर दो, क्षेत्र का अनावश्यक विस्तार। रॉबिन्स द्वारा मानव व्यवहार के अंतर्गत सीमित समय और इच्छाओं की पूर्ति के बीच असमर्थता को आर्थिक समस्या बताकर इसके क्षेत्र को व्यापक कर दिया है, जिससे विषय को ठीक-ठाक निर्धारित कर पाना एक जटिल समस्या बन गई है। नंबर तीन, मानव का उद्देश्य एक और साधन अनेक है। प्रत्येक मानव का केवल एक उद्देश्य होता है, उसे अधिकतम सुख की प्राप्ति हो। मनुष्य सदैव अधिकतम सुख पाने के लिए प्रयत्नशील रहता है और इसके लिए विभिन्न रीतियों का प्रयोग करता है। नंबर चार, उद्देश्य और साधन में भेद कर पाना कठिन है। रॉबिन्स की परिभाषा, जिसमें उन्होंने कहा कि प्रायः उद्देश्य और साधन में भेद कर पाना कठिन है, खंडन किया जाता है। जो किसी के लिए आज लक्ष्य है वह आगे उसका साधन हो सकता है। जैसे कोई डिग्री पाना किसी का यदि उद्देश्य है तो वही डिग्री आगे चलकर उसका साधन बन जाती है। नंबर पाँच, मानवीय स्पर्श का अभाव। अर्थशास्त्री एली का मानना था कि अर्थशास्त्र विज्ञान से कहीं बढ़कर एक ऐसा शास्त्र है जो मानव जीवन के अनेक रूपों में व्यस्त है, जिसके लिए केवल क्रमानुसार विचार ही नहीं वरन मानवीय सहानुभूति, कल्पना तथा असाधारण मात्रा में ज्ञान का संचित अनुग्रह भी आवश्यक है।
रॉबिन्स की परिभाषाओं में अर्थशास्त्र में मानवीय स्पर्श नहीं है। ऐसी स्थिति में अर्थशास्त्र को मानव कल्याण से संबंधित कर परिभाषित करना अधिक उपयुक्त प्रतीत होता है। नंबर छः, अर्थशास्त्र के नियमों में सापेक्षिक सत्यता। अर्थशास्त्र को आदर्श से पृथक कर रॉबिन्स ने वास्तविक विज्ञान स्वीकार किया, जो उचित नहीं है, क्योंकि मानव की मूल प्रवृत्तियाँ एक सी होते हुए भी मानव एक ही परिस्थिति में भिन्न भिन्न प्रकार से व्यवहार करते हैं। परिणामस्वरूप उन पर आधारित विभिन्न मानवीय विज्ञानों में कम या अधिक अनिश्चितता का होना आवश्यक है। नंबर सात, सामाजिक संबंधों की उपेक्षा। रॉबिन्स ने अर्थशास्त्र में मनुष्य और वस्तुओं के संबंधों पर बल दिया है और अर्थव्यवस्था में मनुष्यों के आपसी संबंधों की उपेक्षा की गई है। नेक्स्ट है कला पक्ष की उपेक्षा करना। रॉबिन्स अर्थशास्त्र को वास्तविक विज्ञान के रूप में ही प्रस्तुत करते हैं। मार्शल की भांति वह इसके कला पक्ष पर बल नहीं देते हैं। रॉबिन्स की परिभाषा में अनेक त्रुटियाँ हैं जिनके कारण उसकी आलोचना स्वाभाविक है। फिर भी यह सत्य है कि रॉबिन्स की परिभाषा तर्क पर आधारित है तथा अधिक मौलिक और वैज्ञानिक है। यदि रॉबिन्स और मार्शल के द्वारा प्रतिपादित परिभाषाओं की तुलनात्मक समीक्षा की जाए तो दोनों ही परिभाषाओं में कोई भी पूर्ण नहीं है। प्रत्येक में कुछ गुण तथा कुछ दोष विद्यमान है। रॉबिन्स की परिभाषा सैद्धांतिक दृष्टिकोण से अधिक श्रेष्ठ है। मार्शल की परिभाषा व्यवहारिक दृष्टिकोण से श्रेष्ठ मानी जा सकती है, क्योंकि यह वास्तविक विज्ञान के साथ साथ आदर्श तथा कला दोनों ही पहलुओं पर विचार करती है। व्यवहारिक जगत में यह ज्ञान जरूरी नहीं है कि आर्थिक समस्या का रूप क्या है, बल्कि यह जानना भी जरूरी है कि समस्या का रूप क्या होना चाहिए तथा वह रूप किस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। अब हम लोग चर्चा करेंगे जे के मेहता की परिभाषा के बारे में। जे के मेहता भारतीय विचारक हैं। इनके विचार गांधीवादी दर्शन और मूल्यों से प्रभावित हैं। इन्होंने रॉबिन्स की परिभाषा का खंडन किया और एक भिन्न परिभाषा दी। जे के मेहता का मानना था कि आवश्यकताओं को संतुष्ट करके सुख में वृद्धि नहीं होती है। प्रायः जितनी अधिक आवश्यकताओं की संतुष्टि की जाती है, उतनी ही अधिक नवीन आवश्यकताओं का जन्म होता है। परिणाम यह होता है कि नई आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के लिए नवीन साधनों की व्यवस्था करनी होती है। अतः आवश्यकताओं की संतुष्टि में मृग तृष्णा है। आवश्यकताओं को विस्तृत करके कितना भी संतुष्ट कर लिया जाए, परंतु इसके द्वारा सुख और शांति में वृद्धि संभव नहीं है। बौद्ध दर्शन, गांधीवाद, कबीर का ज्ञान भी यही कहता है। पाश्चात्य पूंजीवादी देशों में अभी भी अधिक मात्रा में भौतिक पदार्थों के उपभोग को ही जीवन का लक्ष्य माना जाता है, परंतु अब वहाँ भी लोगों को अनावश्यक भौतिक पदार्थों के उपभोग की निरर्थकता का आभास होने लगा है। इस दार्शनिक आधार पर जे के मेहता जी अर्थशास्त्र को इस प्रकार परिभाषित करते हैं, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो आवश्यकता विहीनता की स्थिति प्राप्त करने के लिए किए जाने वाले प्रयत्नों से संबंधित मानवीय व्यवहार का अध्ययन करता है।
मेहता रोबिन्स के इस मत को स्वीकार नहीं करते हैं कि मानव के लक्ष्य अनेक हैं। उनका मानना था कि सभी व्यक्ति एक ही लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं और वह लक्ष्य है सुख। सुख को पाने के लिए मनुष्य को सीमित साधनों को व्यय करने में चतुराई दिखाकर अधिकाधिक आवश्यकताओं को संतुष्ट करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। ऐसा करने पर कभी भी आवश्यकता विहीनता की स्थिति को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। मेहता के अनुसार मनुष्य आवश्यकताओं का दमन करके ही आवश्यकता विहीनता की स्थिति को प्राप्त कर सकता है। आइए अब चर्चा करते हैं जेके मेहता की परिभाषा के दार्शनिक आधारों के बारे में। जेके मेहता की परिभाषा का पहला दार्शनिक आधार है मानवीय व्यवहार मानसिक असंतुलन का परिणाम। मनुष्य अपनी बाह्य परिस्थितियों से प्रभावित होकर रोज नई वस्तुओं की ओर आकर्षित होता है और अनेक निरर्थक वस्तुओं को आवश्यक समझकर पाने की चेष्टा करता है। ऐसा मानसिक असंतुलन के कारण होता है। मेहता के अनुसार मानवीय व्यवहार जो अर्थशास्त्र की विशेष सामग्री है, मानसिक असंतुलन का परिणाम है। मेहता की परिभाषा का दूसरा दार्शनिक आधार है आत्मसंयम द्वारा मानसिक संतुलन। मानसिक संतुलन प्राप्त करने के दो उपाय हैं। पहला, जैसे जैसे आवश्यकताएं बढ़ें उन्हें संतुष्ट करने के लिए साधन जुटाए जाएं। यदि व्यक्ति पर्याप्त मात्रा में साधन जुटाने में सफल हो जाता है तो वह मानसिक संतुलन भी प्राप्त कर लेगा, लेकिन इस प्रकार का संतुलन स्थायी नहीं होता है, इसलिए इस प्रकार सुख प्राप्त करना दोषपूर्ण है। दूसरा, यह आत्मसंयम है जिसके लिए आत्म प्रशिक्षण की आवश्यकता है। जो व्यक्ति इच्छाओं का दमन कर लेते हैं उन्हें प्रभाव से मुक्ति मिल जाती है। इस प्रकार जो सुख प्राप्त होता है वह स्थायी होता है। मेहता की परिभाषा का तीसरा दार्शनिक आधार है न्यूनतम आवश्यकताओं की संतुष्टि द्वारा अधिकतम सुख। यदि यह सत्य है कि आवश्यकताओं को कम करके प्राप्त किया जाने वाला मानसिक संतुलन स्थायी होता है तो इससे जो सुख प्राप्त होगा वह अधिक होगा। परंतु आवश्यकताओं का एक साथ दमन करना ठीक नहीं है, क्योंकि इससे मानसिक तनाव होगा। इसलिए आवश्यकताओं से मुक्ति पाने के लिए इसमें धीरे-धीरे कमी की जाए। इससे ना तो मनुष्य अपने आप को अभावग्रस्त अनुभव करेगा और ना ही किसी प्रकार का मानसिक तनाव होगा। नंबर चार, जीवन का लक्ष्य आवश्यकता विहीनता। मनुष्य के अनेक लक्ष्यों की बात करना असंगत है। सभी व्यक्ति सुख प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं और सुख की प्राप्ति केवल आवश्यकता विहीनता की स्थिति हो सकती है। यह परिभाषा अत्यंत ठोस है, परंतु आज के भौतिकवादी युग में इन पर पूर्ण सहमति नहीं हो सकती है। आइए चर्चा करते हैं जेके मेहता की परिभाषा की आलोचना के बारे में। नंबर एक, आदर्शवादी दर्शन। एक साधारण व्यक्ति के लिए मेहता का सुझाव मानकर आवश्यकता विहीनता की दिशा में प्रगति कर पाना संभव नहीं है। इसको ऐसे समझा सकता है कि एसी फ्रिज को छोड़कर कोई कैसे गर्मी के मौसम में स्वयं को सुखी समझ सकता है।
नंबर दो, अधिकतम सुख और आवश्यकता विहीनता की असंगति। सुख की वृद्धि वास्तव में आवश्यकता विहीनता में नहीं पाई जाती, वरन इसके लिए मनुष्य की कम से कम अनिवार्य और आरामदायक आवश्यकताएं तो संतुष्ट अवश्य होनी चाहिए। इसके बाद जैसे जैसे विलासिता की वस्तुओं का उपयोग बढ़ता जाता है, व्यक्ति को अधिकाधिक आनंद और संतोष की उपलब्धि होती है। नंबर तीन, आर्थिक प्रगति में बाधा। आर्थिक प्रगति के लिए उत्पादन का विस्तार आवश्यक है। आवश्यकता विहीनता की दिशा में प्रयत्नशील व्यक्ति उत्पादन की ओर ध्यान नहीं देंगे और समाज पिछड़ जाएगा। नंबर चार, अर्थशास्त्र के आधार पर आघात। आवश्यकताओं की तुलना में साधनों की कमी के कारण ही आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है। यदि समाज में सभी व्यक्ति आवश्यकताओं का दमन करके आवश्यकता विहीनता की स्थिति को पाने का प्रयत्न करने लगेंगे तो न तो कोई आर्थिक समस्या होगी और न ही अर्थशास्त्र जैसा विषय रह जाएगा। आइए अब चर्चा करते हैं अर्थशास्त्र की परिभाषा मार्क्सवादी दृष्टिकोण से। आज जिस अर्थशास्त्र का अध्ययन किया जाता है वह मुख्य रूप से इंग्लैंड और अमेरिका में विकसित अर्थशास्त्र है। यह पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का विश्लेषण करता है। यह तीन प्रमुख मान्यताओं पर आधारित है। पहला, निजी संपत्ति सभी के हित में है और इसलिए पूंजीवाद न्यायसंगत अर्थ प्रणाली है। नंबर दो, इस प्रणाली में सभी को स्वतंत्र रूप से निर्णय करने की स्वतंत्रता होती है। नंबर तीन, बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता होती है। पश्चिमी अर्थशास्त्रियों के अनुसार इस मॉडल अथवा प्रतिमान के भीतर उत्पादन प्रणाली निरपेक्ष रूप से कुशल है और इसके बाहर किन्हीं भी मानवीय संबंधों से अर्थशास्त्र का कोई संबंध नहीं है। रोबिन्स ने अर्थशास्त्र की मुख्य समस्या सीमितता या स्वल्पता बताई है, लेकिन यह सीमितता की समस्या वास्तव में निजी संपत्ति की समस्या है। इस प्रकार रोबिन्स की परिभाषा निजी संपत्ति और उस पर आधारित पूंजीवादी अर्थ प्रणाली के समर्थन का बौद्धिक अस्त्र है। मार्क्सवादी विचारक अर्थशास्त्र को भिन्न पहलू से देखते हैं। मार्क्स को विश्व के तीन महान अर्थशास्त्रियों में गिना जाता है और यह हैं एडम स्मिथ, केन्स और मार्क्स। मार्क्स के अनुसार अर्थशास्त्र वस्तुओं और मानव के बीच संबंध का अध्ययन नहीं करता है। यह व्यक्तियों के सामाजिक संबंधों और इस प्रकार विभिन्न वर्गों के बीच संबंधों का विश्लेषण करता है। प्राचीन काल में अर्थशास्त्र के अध्ययन के लिए कोई समस्या नहीं थी, क्योंकि लोग विनिमय के लिए उत्पादन नहीं करते थे। उस समय उत्पादन एक व्यक्तिगत क्रिया थी। उत्पादन क्रिया सामाजिक संबंधों के बाहर थी। जब उत्पादन कार्य एक सामाजिक क्रिया बन गई तो उत्पादन के संबंधों का अध्ययन करने के लिए अर्थशास्त्र की आवश्यकता हुई। एल लियोन्तीव ने मार्क्स से प्रभावित होकर अर्थशास्त्र को इस प्रकार परिभाषित किया कि अर्थशास्त्र मानव समाज के विकास के विभिन्न चरणों पर जीवन निर्वाह के भौतिक साधनों के उत्पादन और विनिमय को निर्धारित करने वाले नियमों का विज्ञान है। Paul Baran, Paul M Sweezy, Oskar Lange आदि अनेक अर्थशास्त्री इसी मत को अधिक उचित मानकर अर्थशास्त्र में उत्पादन के संबंधों के अध्ययन पर जोर देते हैं। अर्थशास्त्र के संबंध में मार्क्सवादी विचारधारा रॉबिन्स के मत की तुलना में निम्नलिखित कारणों से अधिक वैज्ञानिक और श्रेष्ठ है।
नंबर एक, मार्क्सवादियों के अनुसार मानव समाज के विकास के साथ साथ उत्पादन संबंध बदलते रहे। पहले दासत्व प्रणाली थी, फिर सामंतवादी अर्थ प्रणाली का विकास हुआ, इसके विघटन के बाद पूंजीवाद आया और जहां पूंजीवाद अर्थव्यवस्था समाप्त हुई वहां समाजवादी व्यवस्था विकसित हुई। इन विभिन्न आर्थिक प्रणालियों में उत्पादन और विनिमय को निर्धारित करने वाले अलग-अलग नियम होते हैं, इसलिए ऐतिहासिक दृष्टि अपनाकर ही इन नियमों को समझा जा सकता है। रॉबिन्स के पास ऐतिहासिक दृष्टि नहीं है, वे पूंजीवाद के पक्षधर हैं और उनकी दृष्टि व्यक्तिगत संपत्ति की अनिवार्यता के साथ-साथ उसकी अल्पता के विचार से दूषित है। इसलिए वे पूंजीवादी अर्थ प्रणाली को ध्यान में रखकर ही अर्थशास्त्र को परिभाषित कर सके हैं, जो ठीक नहीं है। नंबर दो, मार्क्सवादियों के अनुसार अर्थशास्त्र के विषय के अंतर्गत सामाजिक संबंध आते हैं। इन संबंधों में सामंजस्य का अभाव होने के साथ-साथ यदि समाज में विभिन्न वर्ग हैं तो उत्पादन संबंधों में हितों का प्रत्यक्ष टकराव होता है। रॉबिन्स की अर्थशास्त्र की परिभाषा में यह मान्यता अंतर्निहित है कि सामाजिक संबंधों में कोई अंतर्विरोध नहीं होता है, अतः वे व्यक्ति को ध्यान में रखकर केवल आर्थिक चयन पर जोर देते हैं। पाल एम स्वीजी के अनुसार मार्क्स अर्थशास्त्र में जिन तथ्यों को परिभाषित करते हैं वे प्रायः उत्पादन से जुड़े हैं। इनके अध्ययन से आर्थिक जीवन और उसके विकास को समझने में सहायता मिलती है, जबकि रॉबिन्स ने मनुष्य के आपसी संबंधों की उपेक्षा कर मनुष्य और वस्तुओं के संबंध पर बल दिया, जो उचित नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने चर्चा किया परंपरावादी अर्थशास्त्री एडम स्मिथ, भौतिक कल्याण का विज्ञान मानने वाले अर्थशास्त्री मार्शल, कैनन, पीगू, रॉबिन्स और जे के मेहता आदि के द्वारा दी गई अर्थशास्त्र की परिभाषाओं के बारे में। इसी के साथ साथ हम लोगों ने चर्चा किया अर्थशास्त्र की परिभाषा में मार्क्सवादी दृष्टिकोण के बारे में। आशा है ये वीडियो अर्थशास्त्र के विद्यार्थियों और अर्थशास्त्र में रुचि रखने वाले जिज्ञासुओं के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करने की अनुमति दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।